गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, जैंग इमॉर्टल मैंशन की तलाश में वहां से आगे की ओर बढ़ रहा होता है, पर तभी अचानक से उसके सामने एक व्हाइट टाइगर बीस्ट आ जाता है, जिसे देखकर जैंग एकदम से घबरा जाता है। अब आगे जहां हम इस एपिसोड की शुरुआत में जैंग को उसी व्हाइट टाइगर बीस्ट के अटैक से बचकर भागते हुए देखते हैं, जहां वो भागते हुए कह रहा होता है कि नहीं, मैं इस टाइगर बीस्ट के मुंह में आकर नहीं मरना चाहता हूं। तभी अब वहां जैंग को एक आइडिया आ जाता है, जिस कारण वो उस जगह से भाग इस जगह पर आने वाले इनविजिबल बैरियर के पास आ खड़ा हो जाता है, जहां यह देखकर जैसे ही वो व्हाइट टाइगर बीस्ट जैंग के ऊपर अटैक करता है, वैसे ही जैंग वहां से हट जाता है, जिस कारण हम वहां देखते हैं कि वो व्हाइट टाइगर बीस्ट सीधा उस इनविजिबल बैरियर से टच होने के कारण पूरी की पूरी तरह से वहीं पर डिस्ट्रॉय हो जाता है। अब यह देखकर जैंग कहता है कि ये मैजिकल बैरियर तो सच में काफी ज्यादा पावरफुल है, बस उसके छूते ही वो व्हाइट टाइगर बीस्ट डिस्ट्रॉय हो गया। अब इतना बोल जैंग यहाँ से इमॉर्टल मैंशन को ढूंढने के लिए यहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगता है और कहता है कि ऐसा लगता है कि यहाँ से वापस जाने का कोई भी रास्ता नहीं है, इसलिए अब मुझे यहाँ से आगे की ओर ही बढ़ते रहना चाहिए। तभी अब जैंग वहाँ आगे बढ़ते बढ़ते एक जगह पर पहुँच जाता है और उस जगह को देख कहता है, आखिर उसकी कल्टीवेशन कितनी ज्यादा होगी जिसने ऐसी जगह पर इतने बड़े मैंशन को बनाया है। जिसके बाद हमें उस मैंशन के अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहां हेवनली ड्रैगन सेक्ट के हुआन फैमिली के एल्डर वहां you family के एल्डर से कह रहे होते हैं, अगर मैंने अपने ट्रू एसेंस का यूज करके उस पत्थर के ऊपर इनविजिबल गेट को नहीं ढूंढा होता तो अब तक मुझे नहीं लगता कि कोई भी यहाँ तक पहुँच पाता, इसलिए यहाँ के छुपे ट्रेजर को ढूंढने के लिए मुझे ही हमारे टीम को लीड करना चाहिए। साथ ही हमें यहाँ पर यह बताया जाता है कि हुआन फैमिली के एल्डर की cultivation level advance illumination stage तक है, जो इनमें से सबसे ज्यादा पावरफुल एल्डर है। तभी अब एल्डर हुआन की बातें सुन एल्डर you कहते हैं कि तुम्हें इतना ज्यादा डोमिनेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने भी इमॉर्टल मैंशन का पता लगाने के लिए बैम्बू सेक्ट को काफी सारे स्पिरिट स्टोन दिए हैं। ऊपर से अगर मैंने तुम्हें इमॉर्टल मैंशन की जानकारी नहीं दी होती तो तुम अभी हुआन फैमिली में ही बैठकर बस अपना टाइम पास कर रहे होते। अब यह सुनकर एल्डर हुआन को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो वहाँ कहते हैं कि क्या कहा तुमने, अब यह सुनकर एल्डर you कहते हैं, मैं जो चाहूँ वो कहूँगा, तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं। अब यह सब सुनकर वहाँ पेई फैमिली से लेडी एल्डर कहती है कि हम सभी एक ही टीम के मेंबर हैं, इसलिए इस तरह से हमें झगड़ कर अपना रिलेशन खराब नहीं करना चाहिए। और अभी यहाँ हम में से सबसे पावरफुल हुआन एल्डर ही हैं, अगर वो हमारे टीम को लीड करना चाहते हैं तो हमें उन्हें हमारे टीम का लीडर बना देना चाहिए। तो इस पर एल्डर you आप क्या सोचते हैं? अब यह सुनकर एल्डर you कहते हैं कि एल्डर पेई की बातों में दम है, हमें एल्डर हुआन को ही इस टीम का लीडर बना देना चाहिए और यहाँ के सभी ट्रेजर को ढूंढना चाहिए। वैसे एल्डर हुआन की पावर इतनी ज्यादा है कि उन्हें यहाँ कोई भी ट्रेजर को लेने की कोई भी जरूरत नहीं होनी चाहिए। अब यह सुनकर एल्डर हुआन वहाँ गुस्साते हुए पेई फैमिली की लेडी एल्डर से कहते हैं कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम मेरे लिए कोई जाल बिछा रही हो। अब यह सुनकर वो लेडी एल्डर कहती है, हम तो बस आपको हमारे टीम का लीडर बनाना चाहते हैं, तो इसमें जाल बिछाने की बात कहाँ से आ गई। अब यह सुनकर एल्डर हुआन कहते हैं कि ऐसा लगता है कि पेई फैमिली में कोई भी पावरफुल पर्सन नहीं बचा हुआ था, जो उन्होंने यहाँ इस खतरनाक जगह पर एक लेडी को भेज दिया है। तभी अब दूसरी तरफ जैंग एक बड़े से पत्ते पर बैठकर पानी के रास्ते उस इमॉर्टल मैंशन की तरफ आगे की ओर बढ़ रहा होता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा, ऐसी जगह में कोई इतना बड़ा इमॉर्टल मैंशन कैसे बना सकता है, पर क्या सच में उसके अंदर कोई इमॉर्टल होगा। तभी अब अचानक से जैंग के नीचे से काफी बड़ी बड़ी जेलीफिश वहाँ से बाहर की ओर आने लगती है, जिस कारण अब जैंग भी वहाँ से पानी के ऊपर उड़ जाता है, जिसके बाद वो जेलीफिश जैंग को खाने ही वाली होती है। पर तभी जैंग तुरंत ही अपने नाइफ को बाहर निकाल उस जेलीफिश पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है, जिस कारण वो जेलीफिश कमजोर हो वहाँ पानी के अंदर गिर जाती है। पर वो जेलीफिश फिर भी हार नहीं मानती और दोबारा से जैंग पर अटैक करने के लिए बाहर की ओर आने लगती है, जो देखकर जैंग अपने एक ही अटैक से उसे वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय कर देता है और उन बाकी जेलीफिश के ऊपर ही कूद कूद कर वहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगता है। तभी अब जैंग वहाँ से आगे बढ़ते हुए एक पत्थर के ऊपर आ जाता है, जिसे छूने के बाद जैंग को वहाँ कुछ महसूस होता है और वो कहता है, इमॉर्टल मैंशन के बाहर सच में कई सारे अनोखे जीव हैं और मैं अंदर की भी जगह को देखना चाहता हूँ कि वो कैसी होगी। तभी अब जैंग वहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगता है, पर तभी हम वहाँ देखते हैं कि जैंग के एक पत्थर को छूते ही वो वहाँ चमकने लगता है। तभी हम इमॉर्टल मैंशन के अंदर वो एल्डर्स वहाँ आपस में बात कर रहे होते हैं कि हमें अभी तक यहाँ कोई भी ट्रेजर नहीं मिला है, बल्कि उल्टा हमारे ही कई सारे लोग यहाँ मारे जा चुके हैं। पर तभी अब इतने में ही वहाँ एल्डर हुआन के हाथों का एक ट्रेजर चमकने लगता है, जिसे देख एल्डर हुआन वहाँ कहते हैं कि ऐसा लगता है कि मेरे लगाए गए सीक्रेट अलार्म को किसी ने दबा दिया है, जो कि उस पत्थर के ऊपर ही लगा हुआ था जिसे जैंग ने टच किया था। तभी अब एल्डर हुआन वहाँ बताते हैं कि यह पर्सन जो यहाँ पर घुसा है उसकी कल्टीवेशन लेवल तो हाफ पीनट स्टेज तक ही है। तभी अब हमें जैंग की तरफ दिखाया जाता है जो बड़े ही आराम से वहाँ से आगे की ओर बढ़ रहा होता है, पर तभी उसके पीछे एल्डर हुआन का एक पर्सन आ जाता है जिसे एल्डर हुआन ने ही जैंग को जान से मारने के लिए भेजा था। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.